आरआरबी एनटीपीसी में इतने सारे पोस्ट हैं जिसको लेकर स्टूडेंट बहुत ज़्यादा कंफ्यूज रहते हैं। तो इस वीडियो में चार टॉप की पोस्ट के बारे में बात करने वाला हूँ गर्ल्स के लिए, जिसमें आपको ऑफिस आवर क्या रहेगा या फिर वर्क प्रोफाइल क्या रहेगा, इन्वायरमेंट क्या रहेगा ऑफिस का, और सैलरी वगैरह क्या बनेगी, वर्क प्रोफाइल क्या होगा, इसके बारे में बात करेंगे। देखो, जो भी जॉब आप ज्वाइन करते हो तो बहुत इंपॉर्टेंट करता है कि आपका पोस्ट प्रेफरेंस क्या होगा, क्योंकि अगर आपको वो पोस्ट मिल जाती है तो पूरी लाइफ आपको उसी के साथ रहना है। इस वजह से बहुत इंपॉर्टेंट है जब भी आप फॉर्म फिल करो उस टाइम पे ये देख के फॉर्म फिल करो कि क्या आप उस पोस्ट के लिए पूरी लाइफ के लिए प्रिपेयर हो। चलो स्टार्ट करते हैं पहली पोस्ट से। देखो, पहली पोस्ट है जूनियर क्लर्क कम टाइपिस्ट या फिर senior clerk cum typist. Junior clerk cum typist ये है लेवल टू की जॉब, यानी कि ये ट्वेल्थ लेवल पे है, और जो सीनियर क्लर्क कम टाइपिस्ट है ये है लेवल फाइव की, यानी कि ये ग्रेजुएशन के बाद इस फॉर्म को आप फिल कर सकते हो। लेवल टू और लेवल फाइव में जो जूनियर और सीनियर का डिफरेंस है ना, इसमें सिर्फ आपके लेवल का डिफरेंस है या फिर ट्वेल्थ या फिर ग्रेजुएशन का डिफरेंस है। इसमें आपको सैलरी में डिफरेंस आता है, लेकिन वर्क जो होता है वो सेम टू सेम लगभग लगभग होता है। वर्क का जो प्रेशर है उसमें थोड़ा सा डिफरेंस आता है, लेकिन वर्क दोनों को सेम करना पड़ता है, डिपार्टमेंट दोनों को सेम मिलता है, वर्क प्रोफाइल दोनों का सेम टू सेम होता है। इस पोस्ट के वर्क प्रोफाइल के बारे में बताता हूँ। मान लो आपको कोई डिपार्टमेंट मिल गया और कोई भी डिवीजन ऑफिस मिल गया, ये डिपेंड करता है आपके हेडक्वार्टर पर कि वो आपको कौन सा डिवीजन एलोकेट करता है, फिर कौन सा डिपार्टमेंट एलोकेट करता है, like engineering department, commercial department, electrical department, कोई भी डिपार्टमेंट आपको एलोकेट कर सकता है। तो मान लो आपको इलेक्ट्रिकल डिपार्ट इंजीनियरिंग डिपार्टमेंट मान लो आपको मिल गया, तो मान लो स्टेशन पे जैसे लाइक कि आपको कर्टन की जरूरत है स्टेशन पे लगाने के लिए, या फिर कंप्यूटर्स वगैरह की जरूरत है, या फिर कंप्यूटर का रिप्लेस करना है, जिसमें आपको एक छोटा सा एग्जाम्पल दे रहा हूँ, बहुत ही वास्ट वर्क होता है, मतलब इसी तरीके का वर्क होता है। और तो ये जो सामान लगने हैं ना, इसका कंट्रैक्टर या फिर कोई भी जो है वो पूरा का पूरा एस्टिमेट आपको देगा, तो आपको पूरा एक ढंग से एस्टिमेट तैयार करना होगा और इस एस्टिमेट को अपने ऑफिसर को सेंड करना होगा। ऑफिसर इस पर सिग्नेचर करेगा, फिर वो अकाउंट्स डिपार्टमेंट को जाएगा, फिर वहाँ से कुछ गलती है या फिर कुछ भी प्रॉब्लम है तो वो आपको रिटर्न करेगा, आपको फिर उसमें सुधार करना होगा, फिर अपने ऑफिसर को सेल सेंड करना होगा। तो इस तरीके का वर्क होता है। इस तरीके से बहुत ही वास्ट वर्क होता है। लाइक कि मैं जस्ट आपको कंप्यूटर और कर्टन का एग्जाम्पल दिया हूँ, बहुत सारे ऐसे वर्क होते हैं जो कि आपके स्टेशन पर या फिर कहीं पर भी आपके डिवीज़न के अंदर, आपके डिपार्टमेंट के अंडर में जो भी चीज़ें आती हैं, जो बहुत सारा वास्ट वर्क होता है, आपको पूरा का पूरा एस्टिमेट वगैरह प्रिपेयर करना पड़ता है, उसको सेंड करना पड़ता है अपने अपर ऑफिसर्स को। तो ऑफिस आवर होता है वो डे का होता है, यानी साढ़े नौ बजे से लेकर साढ़े पाँच बजे तक का ऑफिशियल टाइम होता है। वो डिपेंड करता है, कहीं कहीं पे दस से छः तक का टाइम हो जाता है, दस से साढ़े छः बजे बज जाते हैं, लेकिन गर्ल्स को मोस्टली छः बजे तक या साढ़े पाँच बजे तक यहाँ पे छोड़ दिया जाता है। और एक से डेढ़ घंटे का लंच भी होता है या फिर दो घंटे का भी कहीं कहीं लंच हो जाता है। तो मतलब वही मान के चलो साढ़े नौ से साढ़े पाँच का जो ऑफिस आवर होता है वही होता है। नाइट शिफ्ट इसमें कभी भी नहीं लगती है और हफ्ते में दो दिन की छुट्टी भी मिलती है। गर्ल्स के लिए सबसे इंपॉर्टेंट है ऑफिस का एनवायरनमेंट। देखो, ऑफिस का एनवायरनमेंट सब कुछ डिपेंड करता है आपको डिपार्टमेंट कैसा मिला है, उस डिपार्टमेंट के अंदर लोग कैसे हैं। तो यही इस पोस्ट का सिर्फ कौन सा है कि वो डिपेंड करता है आपके हेडक्वार्टर पे कि वो आपको किस तरीके का ऑफिस देता है, मतलब किस तरीके का आपको डिपार्टमेंट एलोकेट करता है, लाइक इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग या फिर एस एन टी। जैसे एस एन टी वगैरह डिपार्टमेंट है, इसमें काफ़ी कम लोग होते हैं, तो यहाँ पे ऑफिस इन्वायरमेंट बहुत अच्छा होता है। इंजीनियरिंग डिपार्टमेंट काफ़ी ब्रॉड है, तो वहाँ पर हो सकता है कि जो लोग हैं वो उतने ढंग के ना हो। डिपेंड करता है कि आपका जो डिवीज़न है वो कहाँ पे है या फिर आपने कौन सा जोन वगैरह चूज़ कर रखा है, ये सब कुछ जो है वो डिपेंड करता है। इस वजह से बोल रहा हूँ कि आप जोन भी जो है ना वो अपने अकॉर्डिंग चूज़ करना कि कहाँ पे आपको सेफ्टी होगी। लाइक कि अगर आपके घर के आसपास है तो ज़्यादा बेटर रहेगा। और प्रमोशंस वगैरह भी काफ़ी ठीक ठाक से मिलते हैं। इसमें आप किसी भी डिपार्टमेंट में हो, दो साल बाद आप लेवल सिक्स से पहुँच जाओगे, यानी बयालीस सौ ग्रेड पे आपको मिल जाएगा बिना किसी एग्जाम के। अब देखो जो सेकंड पोस्ट है वो है मेरी फेवरेट पोस्ट अकाउंट क्लर्क या फिर जूनियर अकाउंट असिस्टेंट। लेकिन अगर आप किसी भी एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हो तो मॉक्स वगैरह देते रहो। मॉक देने के लिए आप प्री पैप का यूज़ कर सकते हो, जिसमें आपको रेलवे, एसएससी या फिर किसी भी एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हो, आपको सारे के सारे प्रीवियस ईयर का जो पीडीएफ होता है वो फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएगा। इवन तो कि इसके जो लाइव टेस्ट वगैरह हो रखे हैं वो सारे के सारे मिल जाएंगे। बहुत सारे स्टूडेंट जो बोलते थे भाई सी बी टी वन या फिर सी बी टी टू के भी इसमें पेपर इंक्लूड है या नहीं है, तो C B T one, C B T two सारे के सारे पेपर भी इसमें इंक्लूड हो गए हैं। और रेलवे का या फिर जो भी फेमस पीपल वगैरह जो सेक्शनल मॉक्स वगैरह होता है या फिर टॉपिक वाइज जो क्वेश्चन होते हैं उसको भी क्विज बना के इसमें ऐड कर दिया गया है। तो इसको आप परचेस कर सकते हो, इसका लिंक आपको कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा। इवन दो कि इसका जो प्राइस है वो थ्री फोर्टी नाइन रुपीज़ है, लेकिन code G G N ten use करोगे तो आपको टू नाइन्टी नाइन रुपीज़ में वन ईयर वैलिडिटी के साथ मिल जाएगा। तो आप इस कोड को यूज़ कर सकते हो और इसको परचेस भी कर सकते हो। जूनियर अकाउंट असिस्टेंट और अकाउंट्स क्लर्क की जो पोस्टिंग होती है वो आपके डिवीजन्स के अंदर ही होती है। ये डिपेंड करता है आपका हेडक्वार्टर पे कि आपको कौन सा डिवीजन एलोकेट करता है, लेकिन डिवीजन के अंदर सिर्फ एक ही अकाउंट्स डिपार्टमेंट होता है और वहाँ का जो माहौल होता है ना वो थोड़ा सा बैंकिंग टाइप का होता है। यानी गर्ल्स के लिए ये कह सकते हैं one of the best post है एनटीपीसी के सारी पोस्ट के अंदर। अकाउंट्स क्लर्क और जूनियर अकाउंट असिस्टेंट में सिर्फ इतना ही फर्क होता है कि जूनियर अकाउंट असिस्टेंट जो वो लेवल फाइव की पोस्ट है, यानी कि ग्रेजुएशन करने के बाद आप इस फॉर्म को फिल कर सकते हो। और इसमें मैं ऑलरेडी बोल रखा हूँ किसी भी कॉमर्स की या फिर किसी भी ऐसे स्पेशल कोर्स की जरूरत नहीं पड़ती है कि लाइक आपने कॉमर्स वगैरह कर सका है या फिर कोई बिल्कुल प्लेन बीए है ना तो भी आप इस फॉर्म को फिल कर सकते हो। इसको लेकर कंफ्यूज बिल्कुल मत होना। और जो अकाउंट्स क्लर्क होता है ये भी सिर्फ प्लेन ट्वेल्थ आपने कर रखा है या फिर साइंस से कर रखा है, आर्ट्स से कर रखा है, कॉमर्स से कर रखा है, कैसे भी कर रखा है आपने ट्वेल्थ, तो आप इस फॉर्म को फिल कर सकते हो। दोनों का वर्क प्रोफाइल लगभग लगभग सेम होता है। और अकाउंट्स डिपार्टमेंट में लाइक की बहुत सारे वर्क जो होते हैं वो ब्रॉड होते हैं, लाइक की बिलिंग का काम होता है जितने भी डिपार्टमेंट्स होते हैं उनका, और वहाँ पे जो प्रपोजल्स वगैरह आते हैं उनका वेटिंग वगैरह होता है, या फिर वहाँ पे अकाउंट्स डिपार्टमेंट का अपना एक इकोसिस्टम होता है, लाइक कि आपको अपना सैलरी वगैरह सब कुछ जो है अपने डिपार्टमेंट में ही देखने को मिल जाएगा, आपको कहीं भी अदर जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। अकाउंट्स क्लर्क है और जो जूनियर अकाउंट असिस्टेंट है दोनों का वर्क बिल्कुल सेम टू सेम होता है, उसमें कोई भी डिफरेंस नहीं होता है, सिर्फ और सिर्फ सैलरी का और लेवल का डिफरेंस होता है। यानी कि जो जूनियर अकाउंट असिस्टेंट है लेवल फाइव की पोस्ट है, इसका जो सैलरी बनेगा वो फोर्टी सिक्स थाउजेंड के आसपास बनेगा, डिपेंड करता है एक्स वाई जेड सिटी पे। अकाउंट्स क्लर्क है इसकी जो सैलरी बनेगी वो थर्टी वन थाउजेंड के आसपास बनेगी। यानी कि जितने भी डिपार्टमेंट्स हैं, चाहे आप कोई भी या फिर कोई भी पोस्ट है, अगर वो लेवल टू की पोस्ट है तो उसकी जो सैलरी बनेगी वो थर्टी वन थाउजेंड के आसपास बनती है, और जो लेवल फाइव की पोस्ट है उसकी जो सैलरी बनती है वो फोर्टी सिक्स थाउजेंड के आसपास बनती है। गर्ल्स के लिए मैं मान सकता हूँ one of the best post है अकाउंट्स क्लर्क या फिर जूनियर अकाउंट असिस्टेंट, क्योंकि इसमें थोड़ा सा बैंकिंग वाला टाइप का सिस्टम होता है, आपको फाइल्स की वेटिंग करनी होती है, आपको बिल सेक्शन मिल सकता है, आपको एडमिनिस्ट्रेशन सेक्शन मिल जाता है, मतलब कि काफ़ी ठीक ठाक सा माहौल आपको देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे कुछ उस तरीके का वर्क नहीं होता है, इंजीनियरिंग का वर्क नहीं होता है, इलेक्ट्रिकल का वर्क नहीं होता है, सिग्नल टेलीकॉम का वर्क नहीं होता है, बिल्कुल एक बैंकिंग वाला इकोसिस्टम आपको मिल जाएगा। तो वर्क प्रोफाइल इसका काफ़ी डिसेंट भी होता है। और ऑफिस आवर की बात करोगे तो सेम टू सेम वही ऑफिस आवर मिलेगा जो आपको जूनियर क्लर्क या फिर आपको सीनियर क्लर्क का जो पोस्ट था उसकी तरीके से साढ़े नौ बजे से लेकर साढ़े पाँच बजे तक का ऑफिस आवर मिल जाता है। बीच में एक से डेढ़ घंटे का लंच भी मिल जाता है और हफ्ते में दो दिन की छुट्टी मिलती है, सैटरडे संडे। तो वर्क प्रेशर की अगर आप बात करो तो जो जूनियर मतलब जो आपका अकाउंट्स क्लर्क होता है उसको हल्का सा कम वर्क लोड मिल सकता है, डिपेंड करता है कि उसका ऑफिसर कैसा है, आपका सेक्शन ऑफिसर कैसा है। और जो जूनियर अकाउंट असिस्टेंट होता है इसके पे डिपेंड करता है कि आपके डिवीजन में कितना वर्कलोड है, आपको कौन सा सेक्शन मिला हुआ है, लाइक कि आपको बिल सेक्शन मिला है, फिर पेंशन सेक्शन मिला है, फिर फाइनेंस सेक्शन मिला हुआ है, कौन से सेक्शन मिला हुआ है, इस पर डिपेंड करता है आपके आपको वर्कलोड कितना है। लेकिन इतना भी ज़्यादा वर्कलोड नहीं होता है, मतलब एक डिसेंट वर्कलोड होता है, आप इस जॉब को भी ग्रैब कर सकते हो। अकाउंट्स डिपार्टमेंट में प्रमोशंस वगैरह तो काफ़ी तगड़े से होते हैं, लेकिन इसमें एक जॉब का रिस्क भी होता है। लाइक कि आप जब as a junior account assistant join करते हो उस डेट से तीन साल के अंदर अंदर एक एग्जाम होता है अपेंडिक्स टू करके, इसको आपको क्वालिफाई करना ही पड़ता है। दो चांस मिलते हैं, अगर आपने इसको क्वालिफाई नहीं किया तो आपको डिग्रेड करके अकाउंट्स क्लर्क बना दिया जाएगा या फिर आपको हमेशा के लिए हटा भी दिया जाएगा। ये डिपेंड करता है आपके अथॉरिटी पे। तो ये काफ़ी एक रिस्क फैक्टर होता है, लेकिन इसमें प्रमोशंस वगैरह इतना तगड़ा होता है जो किसी भी डिपार्टमेंट में नहीं होता है। लाइक कि आपको तीन साल के अंदर आप इस एग्जाम को क्वालिफाई कर लेते हो तो आपकी जो जॉब है वो परमानेंट हो जाएगी, पहली चीज़ होगी। दूसरी चीज़, इसी एग्जाम के देने के बाद आपका जो पहला प्रमोशन लगेगा आपके ज्वाइनिंग डेट से तीन साल के बाद, जस्ट तीन साल के बाद वो बनोगे आप अकाउंट असिस्टेंट। आप जाओगे लेवल सिक्स में और आपकी जो ग्रेड पे हो जाएगी वो हो जाएगी forty two hundred grade pay, twenty eight hundred grade pay के बाद। लेकिन अपेंडिक्स टू मान लो आपका ने अभी जॉब ज्वाइन किया और छः महीने बाद हो गया, आपने उसको क्वालिफाई कर लिया और आपने जब जॉब ज्वाइन किया उससे एक साल बाद या फिर दो साल बाद जब भी आपका अपेंडिक्स थ्री भी एक एग्जाम होता है सीनियर सेक्शन ऑफिसर के लिए, जो कि फोर्टी एट हंड्रेड ग्रेड पे होता है, यानी कि आप डायरेक्ट 2800 ग्रेड पे से अकाउंट असिस्टेंट ना बन के डायरेक्ट सीनियर सेक्शन ऑफिसर भी बन सकते हो अपेंडिक्स थ्री क्लियर करके, यानी कि तीन साल के अंदर भी आप आपने उसको क्वालिफाई कर लिया, अगर आपका एग्जाम होता है उस जोन में, तो आपको डायरेक्ट उस डेट से जिस दिन आप जो ज्वाइन किया उससे तीन साल बाद, जस्ट तीन साल बाद अगर आपने उस एग्जाम को क्वालिफाई कर लिया है तो आपको बना दिया जाएगा सीनियर सेक्शन ऑफिसर, यानी कि फोर्टी एट हंड्रेड ग्रेड पे। और सेफ्टी के पर्पज से देखो तो बेस्ट है, वन ऑफ द बेस्ट है ये गर्ल्स के लिए। और इसमें छुट्टी वगैरह भी बाकी अगर आप senior clerk as a join करते हो फिर जूनियर क्लर्क ज्वाइन करते हो तो जो आपकी दो दिन की छुट्टी मिलती है सैटरडे संडे, इसमें भी same to same Saturday Sunday की छुट्टी मिलती है, सिर्फ पाँच दिन का वर्क होता है। और नाइट वाली शिफ्ट तो बिल्कुल भी नहीं होती है, ना ही इसमें और ना ही सीनियर क्लर्क में। बट अगर आपको एक ऐसी जॉब चाहिए जिसमें पब्लिक डीलिंग हो, आप स्टेशन वगैरह पे वर्क करना चाहते हो, आपको स्टेशन वगैरह पे टिकट चेक करने में भी इंटरेस्ट है या फिर टिकट क्लर्क वगैरह बनना चाहते हो, तो दो पोस्ट ऐसी है जो कि वन ऑफ द बेस्ट है। पहली है junior commercial clerk cum ticket clerk और जो दूसरी है वो है senior commercial clerk cum ticket clerk. Junior commercial clerk level two की जॉब होती है जिसको आप ट्वेल्थ कंप्लीट करने के बाद फिल कर सकते हो, और सीनियर कमर्शियल क्लर्क लेवल फाइव की जॉब होती है जिसको आप ग्रेजुएशन कंप्लीट करने पर फिल कर सकते हो। जूनियर कमर्शियल क्लर्क और सीनियर कमर्शियल क्लर्क का जो वर्क प्रोफाइल होता है वो लगभग लगभग सेम ही होता है। जो इनका सैलरी होता है उसमें ही आपको बड़ा जो गैप है वो देखने को मिलेगा, thirty two to thirty three thousand के आसपास सैलरी आपकी बनेगी जूनियर कमर्शियल क्लर्क की, और फिफ्टी थाउजेंड या फिर फोर्टी एट थाउजेंड के आसपास बनेगी आपकी सीनियर कॉमर्शियल क्लर्क की, जो कि लेवल फाइव की पोस्ट होती है। और इनका अगर वर्क प्रोफाइल की बात करोगे तो टिकट चेक करना स्टेशन पे, ये इनका वर्क होता है, या फिर पब्लिक जो डीलिंग होता है, लाइक कि पब्लिक को आ, कोई पूछ रहा है, पूछताछ वगैरह केंद्र पर भी आपको लगाया जा सकता है। यानी कि पब्लिक जो डीलिंग होता है ना, पब्लिक से जितना इंटरेक्शन करना होता है स्टेशन पे, वो सब कुछ काम यहाँ पे आपको लगाया जा सकता है। बाकी टिकट चेक करना, जैसे कि मैं आपको बता दिया, फिर टिकट काउंटर पे भी इनकी ड्यूटी लगती है, तो मतलब अलग अलग तरह से ड्यूटी लगती है। कभी आपको यहाँ पे ड्यूटी लगाया जा सकता है, कभी वहाँ पे। वहाँ इन द सेंस कि स्टेशन सेम रहेगा, बस आपको जो वर्क है ना वो थोड़ा थोड़ा चेंज किया जाएगा। तो काफ़ी इंटरेस्टिंग भी जॉब है, लाइक कि आपको बोर नहीं होना पड़ेगा कि उसी तरीके की फाइल आ रही है या फिर उसी तरीके का वर्क आ रहा है, तो काफ़ी इंटरेस्टिंग टाइप की भी जॉब है। और स्टेशन पे बार बार से पब्लिक से आप इंटरेक्शन करते रहोगे तो थोड़ा सा इंटरेस्ट जॉब में बना रहता है। और देखो वर्किंग our की बात करोगे तो हफ्ते में छः दिन की जॉब होती है, नाइट शिफ्ट भी लग सकता है या फिर डे शिफ्ट भी लग सकता है, डिपेंड करता है किस टाइप से आपको बुलाया जाता है, वो सब कुछ डिपेंड करता है। लेकिन इसमें नाइट शिफ्ट भी होती है और डे शिफ्ट भी होती है, मतलब दोनों का दोनों शिफ्ट होता है। तीन शिफ्ट में टोटल जॉब चलती है और आठ आठ घंटे की एक शिफ्ट होती है। इन्वायरमेंट काफ़ी ज़्यादा अच्छा होता है क्योंकि पब्लिक डीलिंग होता है, आपको स्टेशन पर रहना होता है तो स्टेशन पर अच्छी खासी सिक्योरिटी भी होती है, इवन दो कि स्टेशन मास्टर भी होता है। तो अगर आपको पब्लिक डीलिंग में इंटरेस्ट है, पब्लिक से इंटरेक्शन करने में आपको इंटरेस्ट है, टिकट वगैरह चेक करने में आपको इंटरेस्ट है, तो इस जॉब में आप बेशक जा सकते हो। बहुत ही वन ऑफ द बेस्ट कह सकते हो और बोरिंग तो बिल्कुल नहीं है जॉब। देखो अब जो लास्ट पोस्ट है वो है स्टेशन मास्टर। सबसे डिमांडिंग कह सकते हो कि स्टेशन मास्टर पोस्ट होता है, ये ग्रेजुएशन पे होता है, लेवल सिक्स की जॉब होती है, यानी कि फोर्टी टू हंड्रेड ग्रेड पे से आपकी स्टार्टिंग हो जाएगी। मतलब सैलरी भी आपकी सिक्सटी थाउजेंड के आसपास बनेगी, मतलब स्टार्टिंग में ही आपकी जो सैलरी है वो fifty eight to sixty thousand के आसपास बनने लगेगी। इसमें आपको ग्रेजुएशन चाहिए होता है। वर्क प्रोफाइल की अगर हम बात करें तो ट्रेन ऑपरेशंस को देखना, स्टेशन का क्लीननेस देखना, पैसेंजर्स वगैरह को असिस्ट करना, स्टेशन पर सेफ्टी का ख्याल रखना और स्टेशन का इंस्पेक्शन वगैरह भी करना, ये इनका पूरा का पूरा वर्क प्रोफाइल होता है। वर्क प्रोफाइल काफी वास्ट होता है स्टेशन मास्टर का और काफी ज़्यादा जिम्मेदारी भी होती है। लेकिन इनको ड्रेस वगैरह मिलता है और स्टेशन मास्टर लिखा होता है, उनका एक कक्ष भी होता है स्टेशन पर, तो मतलब कह सकते हो थोड़ा भौकाली भाई होता है। और आप गाँव में बताओगे या फिर अपने दोस्तों को बताओगे भाई मैं स्टेशन मास्टर हूँ, तो थोड़ा तगड़ा भी लगता है। और सेफ्टी का तो कोई भी इशू नहीं है गर्ल्स के लिए। इसमें भी नाइट और डे दोनों शिफ्ट होता है, मतलब कि छः दिन की ड्यूटी होती है। लेकिन कह सकते हो कि इसमें सेफ्टी का कोई भी इशू नहीं है और छः दिन की जो ड्यूटी होती है उसमें आप इतना बिजी रहोगे कि आपको बोर होने का कोई सवाल ही नहीं मिलता है। तो मतलब कह सकते हो कि स्टेशन मास्टर भी वन ऑफ द बेस्ट है। इसको प्रेफरेंस पे आप फर्स्ट नंबर पे रखना अगर आपका आई वगैरह बिल्कुल परफेक्ट है तो। देखो अगर आपको ऑफिस में रहना है, हफ्ते के पाँच दिन काम करना है, दो दिन की छुट्टी चाहिए, बिल्कुल ऐसा शेड्यूल चाहते हो कि मैं दिन में जाऊँ और शाम को चलाऊँ घर, बिल्कुल रात वाली कोई ड्यूटी भी ना हो, तो आप बिल्कुल अकाउंट्स असिस्टेंट या फिर मतलब जूनियर अकाउंट असिस्टेंट या फिर अकाउंट्स क्लर्क, इस फॉर्म मतलब इस पोस्ट को फर्स्ट नंबर पे डालना। और जो दूसरा है जूनियर क्लर्क या फिर सीनियर क्लर्क पोस्ट पे डालना। लेकिन उसमें थोड़ा सा प्रॉब्लम यही होता है कि डिपार्टमेंट वगैरह कैसा मिलेगा, इसमें थोड़ी सी प्रॉब्लम आती है। लेकिन आपके माइंड में एक बहुत बड़ा कंफ्यूजन होगा कि यार जो स्टेशन पे वर्क कर रहे हैं उनको तो छः दिन जाना पड़ रहा है, कभी कभी रात में भी ड्यूटी लगती है, लेकिन जो लोग ऑफिस ज्वाइन कर रहे हैं उनको तो पाँच दिन जाना पड़ रहा है, दो दिन की छुट्टी मिल रही है, ऐसा तो है। लेकिन जो लोग पाँच दिन जाते हैं, जो ऑफिस जाते हैं, उनके जो सी एल होते हैं, यानी कि साल में जो छुट्टियाँ मिलती हैं टोटल, वो एज़ कंपेयर टू स्टेशन पे जो लोग वर्क करते हैं वो कम होती है। मतलब स्टेशन पे जो लोग वर्क कर रहे हैं, स्टेशन वाले अगर आप जॉब ग्रैब करते हो तो आपको छुट्टी थोड़ी सी ज़्यादा मिलती है। दूसरी चीज़ ये है कि अगर आप ऑफिस में वर्क करते हो तो आपका जो वर्कलोड है ना वो भी थोड़ा ज़्यादा रहता है। आपको पास, आपके पास जो भी फाइल आती है उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी आपके ऊपर होती है और थोड़ा सा वर्क प्रेशर भी आपको मिल जाता है। लेकिन अगर आप स्टेशन वगैरह पर वर्क करते हो तो आपको वर्क प्रेशर बिल्कुल नहीं होता है। लाइक कि आपने जिस टाइम पर आप वर्क कर रहे हो सिर्फ उतना ही देखना है, फिर आप जब आप घर आ जाते हो तो आपको उससे कोई लेना देना नहीं होता है। जो नेक्स्ट आपकी जगह आता है, नेक्स्ट शिफ्ट में आता है, उसको सारा कुछ देखना पड़ता है। तो वहाँ पे वर्कलोड थोड़ा कम होता है, माइंड से आप रिलैक्स रहोगे और पढ़ने वगैरह का भी टाइम मतलब थोड़ा सा, वैसे तो दोनों डिपेंड करता है कि आपका स्टेशन, स्टेशन वगैरह कैसे है, तो वो डिपेंड करता है कि आपको पढ़ने का टाइम वगैरह मिलता है कि नहीं। तो ये सीन है। लेकिन एक चीज़ और कन्फ्यूज़न होगा कि यार टिकट वगैरह क्या कंप्लीट फ्री रहता है और मेडिकल वगैरह फैसिलिटी वगैरह किस तरीके से मिलती है, पासेस वगैरह कैसे मिलते हैं। तो मतलब इंडियन रेलवे में जो वर्क प्रोफाइल होता है ना या फिर जो सुविधाएँ होती हैं वो बहुत ज़्यादा वास्ट होती हैं। इसके लिए हर चीज़ के लिए एक अलग वीडियो बनानी पड़ती है। आपने खुद देखा कि मैं सिर्फ चार पोस्ट के, के बारे में बताने में ही मुझे इतना टाइम लग गया, तो उसके बारे में हम फिर से डिटेल में डिस्कस करेंगे। बाकी अगर आप एक गर्ल हो या फिर कोई पोस्ट वगैरह को लेकर कोई कन्फ्यूजन हो तो आप कमेंट बॉक्स में ड्रॉप कर सकते हो, उसका रिप्लाई मैं जरूर करूंगा। बाकी चलो पढ़ाई वगैरह करते हो और जल्दी R R B N T P C का नोटिफिकेशन भी आएगा। और नोटिफिकेशन से पहले ही मैं ये वीडियो इसलिए बना रहा हूँ कि नोटिफिकेशन आने के बाद सब लोग तुरंत ही फॉर्म फिल कर देते हैं, तो सोच समझ के फिल करना अगर आप घर लो तो। और बाकी जोन वगैरह के बारे में मैं, मैं एक वीडियो बनाऊंगा डिटेल में कि किस जोन का फॉर्म फिल करना चाहिए अगर आप कहाँ से हो तो, क्योंकि सिर्फ कट ऑफ जो मार्क होता है ना उसके अकॉर्डिंग आप डिसाइड नहीं कर सकते कि आपको कौन सा जोन चूज करना चाहिए। चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, टेक केयर और पढ़ाई वगैरह करते रहो, डिमोटिवेट मत होना यार, जल्दी नोटिफिकेशन आएगा और जल्दी एग्जाम वगैरह भी होगा।